Hello everyone, how are you all. I hope आप सब हैप्पी हेल्दी होंगे। तो इस चैनल पर मैं बात करती हूँ fertility treatment और प्रेगनेंसी की, साथ में शेयर करती हूँ अपना एक्सपीरियंस। तो आज मैं कोई fertility treatment की बात नहीं करूँगी, मैं यहाँ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी, एक एंशिएंट मेथड बताऊँगी जो कि हाँ आप ट्रीटमेंट कह सकते हैं, बट वो मेडिकली, मेडिकल या कोई मेडिसिन नहीं है, कोई इंजेक्शन नहीं है, वो एक मेथड है। तो वो कैसे काम करता है, वो क्या मेथड है, तो आज इस वीडियो में यही बताऊंगी मैं। हाफ पार्ट में, मैं स्टार्टिंग के हाफ पार्ट में मैं ये बताऊंगी कि ये कैसे काम करता है, और लास्ट के हाफ पार्ट में मैं वो मेथड बताऊंगी आपको। मैं कुछ
यहाँ पर मैं आपको कुछ और आपसे बात करना चाहूँगी। यहाँ पे देखिए, मैं आपसे सबसे पहले कुछ क्वेश्चन पूछना चाहूँगी। तो आपने कभी ऐसे फील किया है कि रसगुल्ले को देखकर आपके मुंह में पानी आया हो? क्या कभी आपने ऐसे फील किया हो कि कभी आपको बहुत ज़्यादा कुछ अच्छी आपकी फेवरेट डिश आपको याद आ गई हो और आपका खाने का बहुत मन कर गया हो, तो उससे आपकी भूख बढ़ गई हो, आपके मुंह में पानी आ गया हो, किसी ने किसी चीज़ की बात करी खाने की जो आपका फेवरेट है और आपके मुंह में पानी आ गया हो, या फिर कोई ऐसी आपने कोई डिश बनाई है बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और आपके मुंह में पानी आ गया हो। तो ये सब मैं क्यों क्वेश्चन पूछ रही हूँ और ये कैसे रिलेटेड है आपके ivf से? तो देखिए, आपने ये देखा कि आपके मुंह में पानी आया, सिर्फ आपने कुछ नहीं किया, आपने कुछ खाया नहीं। जनरली क्या होता है, अगर हम साइंटिफिकली देखें तो अगर हम कुछ खाते हैं तो सलाइवा बनता है उस चीज़ को पचाने के लिए, लेकिन आपने तो यहाँ कुछ खाया नहीं, आपने सिर्फ बात करी या आपने सिर्फ स्मेल करी। स्मेल से भी आप लोग ये कह सकते हैं ठीक है स्मेल करी है तो उससे भी स्टिमुलेट हो गया, ठीक है। हमने सिर्फ बात करी या सोचा या सिर्फ देखा, तब भी आपके मुंह में पानी आ गया है, आपको बहुत ज़ोरों की भूख लग गई है, तो ये कैसे हुआ? तो इसके पीछे भी साइंस है। तो उससे क्या होता है कि जो आप सोचते हैं, देखते हैं या फील करते हैं किसी भी चीज़ का, तो बॉडी उसी तरह से रिएक्ट करती है जैसे कि वो सच में रियल में है। तो जैसे ही आपने किसी चीज़ की बात करी, अपनी फेवरेट डिश की, या कुछ फ़ोटो देखी फेवरेट डिश की, या आपने किसी से उसकी स्मेल सूंघी, तो उससे कि आपकी बॉडी को ऐसा लगता है कि वो जो चीज़ है वो आपके पास है, आप उसे खा रहे हैं, तो इसलिए आपके मुंह में पानी आ जाता है। देखिए, कहने को बहुत के साथ आपने देखा कि आप सिर्फ सोचने मात्र से ही आपके जो है बॉडी ने रिएक्ट कर दिया। ऐसे ही आ, कुछ और केसेस में आप सब जानते हैं फैंटेसी होती है, वो कैसे होती है, वो भी सिर्फ सोचने से होती है, ठीक है। तो इस बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगी, सभी को पता होता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि हमारी बॉडी जो है सिर्फ सोचने से रिएक्ट करती है, उसको ऐसा लगता है कि ये चीज़ें सच में हो रही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे आपको एग्जाम्पल ऐसे मिल जाएंगे। तो ऐसे ही ivf में होता है, अगर आप जो है बहुत ज़्यादा टेंशन ले लेते हैं तो बॉडी को ऐसा लगता है कि ये चीज़ें रियल में हो रही हैं, क्योंकि आप जब टेंशन लेते हो तो आप कुछ वर्स्ट चीज़ें सोचते हैं, आपको ऐसा लगता है कि अगर ये होगा तो ऐसा बुरा हो जाएगा, ये बुरा हो जाएगा, वो बुरा हो जाएगा। तो हमारी बॉडी को ऐसा लगने लगता है कि ये सब चीज़ें हो रही हैं, तो वो इसी तरह से रिएक्ट करती है और फिर वो जो है हमारी बॉडी जो है उसी चीज़ को सच कर देती है। यानी कि आपके जो वर्स्ट चीज़ें हैं उसी वही चीज़ें होने लगती है कि आपकी प्रेगनेंसी नहीं, आपको टेंशन हो गई आपकी प्रेगनेंसी नहीं हो रही, नहीं हो रही, नहीं हो रही, तो बॉडी इसी तरीके से रिएक्ट करती है और प्रेगनेंसी नहीं होती। उसके उलट अगर हम ये सोचें कि हाँ यहाँ हम प्रेग्नेंट हैं, तो लेकिन ये फील करना है असली में, आपको सोचना है, आपको ऐसा लगना चाहिए बॉडी को कि हाँ ये सच हो रहा है, तो फिर आपकी बॉडी जो है उसी तरह के हार्मोन्स निकालती है, उसी तरीके से रिएक्ट करती है और आपकी प्रेगनेंसी के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं और आप प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है, आपको कंसीव कर लेते हैं। कहने में बहुत फ़नी लगती है, कोई सुनता है कि नहीं ऐसे तो सब सोच लेंगे। देखिए सिर्फ सोचने से नहीं, आपको फील करना होता है। सब सोचेंगे हाँ ठीक है मैंने तो फील भी किया था, तो लेकिन देखिए उसको बॉडी को टाइम भी देना होता है। आप ऐसा नहीं कि आज आप सोचेंगे और आप फील करेंगे और आज ही आप प्रेग्नेंट हो जाएंगे। ऐसे अगर ऐसे होता तो बहुत ज़्यादा चीज़ें गलत हो जाती ना, तो इसलिए आपको टाइम भी देना होता है। तो इसीलिए मैं आपको बार बार कहती हूँ ivf ट्रीटमेंट के टाइम पे आप टेंशन मत लीजिए और आई एक्ट एज if करिए कि जैसे कि आप सच में प्रेग्नेंट हैं। उससे आपकी बॉडी जो है रिसेप्टिव बनती है। आपकी जो endometrial lining है, जो गर्भ की जो आपकी बच्चेदानी की जो लाइन है, जो उसकी परत है, वो आपको आपके भ्रूण को यानी कि एम्ब्रियो को चिपकाने में मदद करती है। सिर्फ सोचने से, यस बिल्कुल सोचने से, सिर्फ सोचने से, फील करने से।
तो इसका भी एक मेथड होता है जो कि बहुत पुराना मेथड है, ancient मेथड है, और ये ट्राई किया हुआ है, मैंने खुद इसे ट्राई किया है और कुछ काफ़ी रिलेटिव्स ने मेरे भी ये ट्राई किया है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको एक बेबी की फ़ोटो लेनी है और जहाँ आपके बेड के सामने लगा लीजिए बिल्कुल, और उसको आपको जैसे आप सो के उठे ताकि आपकी नज़र वहाँ पर पड़े, ऐसी जगह पर उसको आपको लगा लेना है, टांग देना है, चिपका देना है। एक तो ये हो गया। नंबर टू हो गया कि आपको एक बेबी की क्लॉथ, न्यू बोर्न बेबी की क्लॉथ खरीदने हैं, एक जोड़ी, एक पेयर मतलब, और उसको ऐसी जगह पर रख देना है जहाँ पर आप उठते ही आपकी नज़र पड़ती है। जैसे हम जनरली उठ के हम जो है नहाने के लिए कपड़े निकालते हैं अपनी अलमारी से, तो आप अलमारी में ऐसी जगह पर सामने ही रख दीजिए, सामने ही टांग दीजिए जहाँ पर आपकी नज़र पड़े उठते ही या थोड़ी देर बाद जैसे आप नहाने के लिए जाएंगे, मतलब जनरली आपकी रोज़ वहाँ पर नज़र पड़नी चाहिए। तो मेनली अलमारी ही होती है वो, ताकि गंदे ना हो कपड़े, तो आप वहाँ पर हैंगर में टांग सकते हैं और या फिर फोल्ड करके रख सकते हैं, और उसको देखकर आपको अच्छी फीलिंग आनी चाहिए। ये ना हो कि आपको फ़ोटो और वो कपड़े को देखकर ऐसा लगे कि मेरे पास बेबी नहीं है। उनको देखकर आपको अच्छी फीलिंग आनी चाहिए कि ठीक है, आपका नाइन मंथ्स के बाद आपके पास ये बेबी आने वाला है और ये ड्रेस पहनेगा, और फ़ोटो को देखकर भी आपको वही फीलिंग आनी चाहिए। तो ये दो तरीके हो गए। तीसरा ये है कि आप अलमारी में एक छोटा सा स्पेस जो है उसे खाली कर दीजिए। जैसे मैंने अपने टाइम पे अपनी अलमारी का एक जो है रैक खाली कर दिया था कि इसमें मैं अपने बेबी के कपड़े रखूँगी। मैं स्पेशल रैक ले भी आई थी कि इसमें मैं उसके कैप और शूज़ वगैरह सब रखूँगी, क्योंकि सर्दियाँ थी उस टाइम, कि भाई सॉक्स इसमें रखूँगी, ड्रॉर में रखूँगी, कैप इस ड्रॉर में रखूँगी, नैपकिन इसमें रखूँगी, इस तरीके से। और मैंने नैपकिन्स मंगा लिए थे कि बेबी नैपकिन्स। तो इस तरीके अगर आपको स्पेसिफिकली बेबी बॉय ही चाहिए तो आपके रिलेटिव्स में या आपके खुद की भी हो सकती है, बेबी गर्ल हो अगर, तो आप या तो उसको बोलिए या आप खुद भी आप राखी हर साल राखी के फेस्टिवल जब आता है एक राखी रख दीजिए कि आपका बेबी जब बेबी बॉय होगा तो उसको ये राखी बांधेगी। कोई भी गर्ल हो सकती है, वो आपकी सिस्टर इन लॉ की गर्ल हो सकती है या आपकी सिस्टर की हो सकती है बेबी गर्ल, तो आप उसके नाम की राखी अपने पास रख सकती हैं, या आप उसको भी बोल सकते हैं कि हर साल राखी आपकी बेबी के नाम की रखे। बट ज़्यादा कन्वीनियंट ये रहता है कि आप अपने पास रखें राखी, कि आपके बेबी बॉय होगा तो वो राखी जो है वो उस बेबी बॉय के हाथ पे बंधेगी। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टेड, ट्राइड एंड टेस्टेड है ये टेक्निक। आप इसको बिल्कुल आप ट्राई करिए। स्पेसिफिक ये बेबी बॉय के लिए होती है। और अगर आपको और ज़्यादा इसके और ज़्यादा लेवल पे इसे करना है तो आप ये कर सकते हैं, जो कि ये एक बहुत ही हमारे धर्म में भी ऐसा बताया गया है कि जिसको बेबी नहीं होते हैं वो जो होता है वो आप एक पेट रख लीजिए और फिर आप उसको अपने हाथ से हमेशा खाना खिलाइए। तो उसका साइंटिफिक रीज़न ये होता है कि आप जैसे ही आप पेट लेकर आते हैं, आप अपने हाथ से उसके लिए स्पेशल खाना बनाते हैं, उसको खिलाते हैं, तो आपको एक्ट एज इफ टेक्निक जो है वो अपने आप लग जाती है कि आप आप अपने बेबी को एज अ बेबी खाना खिला रहे हैं, क्योंकि हम पेट को एज अ बेबी रखते हैं। तो इस तरीके से ये कहा गया है और ये देखा भी गया है, बहुत लोगों ने इसको आजमाया भी है, लेकिन इसको लोग मिथ या फिर आप अंधविश्वास के में टाल देते हैं, लेकिन इसका कोई अंधविश्वास नहीं है। इसका मैं हमेशा अपने चैनल पर साइंटिफिक बातें, साइंटिफिक रीज़न होता है हर बात, मेथड का, हर बात का मेरी, और हर एक जो मैं आपके अपनी वीडियो शेयर करती हूँ तो वो कोई भी मिथ या उससे नहीं होता, वो हमेशा उसके पीछे साइंटिफिक रीज़न होता है। तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। और कुछ लोग लड्डू गोपाल को भी रख लेते हैं घर पे, उनके लिए स्पेशल खाना बनाया जाता है कुछ घरों में, वो लेकिन वो बहुत ज़्यादा उस पर मेहनत लगती है, उसको हमेशा अपने पास रखना पड़ता है लड्डू गोपाल को। तो उसके पीछे भी साइंटिफिक रीज़न यही है कि आपको एज ए बेबी आप लड्डू गोपाल को रखेंगे तो आपको एक्ट एज इफ जो मेथड है वो लग जाएगा कि आप उसके लिए खाना खिला रहे हैं, तो उसके बाद अल्टीमेटली आपका बेबी आपको हो जाता है। तो ये थोड़ा सा एक्सटेंडेड टेक्निक्स थी, अगर आपको बहुत ज़्यादा लेवल पर करनी है तो आप ये दो कर सकते हैं, नहीं तो आप जो मैंने स्टार्टिंग में बताई है टेक्निक उससे भी आपका हो जाएगा काम, क्योंकि मैंने सिर्फ उतनी ही करी थी। मैंने ये लास्ट की जो टेक्निक्स मैंने जो बताई हैं वो मैंने नहीं किया था, मैंने सिर्फ इसके अलावा कुछ लोग ये भी करते हैं कि आप अपने जो बेड है उसके पास एक छोटा सा और बेड बनवा सकते हैं अपने बेबी के लिए, बट ये बहुत ओवर हो जाता है। मुझे इसका इतना मैं खुद का एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मैंने लोगों को देखा है ऐसे करते हुए और उनको बेबी होते हुए भी देखा है। तो अगर आप उस लेवल पर करना चाहते हैं तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। बाकी मैंने जो है शुरू की जो आपने मैंने टेक्निक्स बताई हैं आपको वो की थी, और बाकी मैंने डाइट वगैरह की थी। मैंने अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में, आने वाली वीडियोज़ में मैं रेनबो डिवाइन थाली यानी कि खाने की डाइट वो आपके साथ शेयर करूंगी, उसको किस तरीके से उसे अलग तरीके से खाया जाता है और स्पेसिफिक तरीका है उसे खाने का और किस तरीके से वो पूरे दिन का होता है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी डाइट की वीडियो। तो इसके साथ जो मैंने अपनी पुरानी पिछली वीडियो में आपको टेक्निक्स बताई थी, राइटिंग वाली ट्रिपल फाइव टेक्निक और दूसरी बे लीफ टेक्निक, उसके साथ आप ये भी ट्राई करिए एंशिएंट टेक्निक, ये काफ़ी इफेक्टिव है। आ, मैंने अपनी फर्स्ट प्रेगनेंसी में ये पूरी ये वाली एंशिएंट टेक्निक ही लगाई थी और जो सेकेंड प्रेगनेंसी में उसमें मैंने एक राइटिंग वाली टेक्निक लगाई थी। और बाकी जो मेरे रिलेटिव्स हैं उनसे ये साफ़ काफ़ी उन लोगों ने ही मुझे ये सब बताया था। तो मैंने इनका साइंटिफिक रीज़न ढूंढा, देखा, क्योंकि जल्दी से मैं इन चीज़ों पर बिलीव नहीं करती हूँ, अंधविश्वास लगता है, मुझे भी लगता था। तो इस तरीके से आप भी ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा एक प्रेयर होती है स्पेसिफिक प्रेगनेंसी के लिए होती है, वो वो मैंने भी करी थी, ट्राई करी थी और ये सेकेंड प्रेगनेंसी में मैंने ट्राई करी थी। क्योंकि देखिए ivf जो होता है लास्ट प्रोसीजर होता है। Uh, मैंने अप, मेरी जो प्रेगनेंसी वो ivf प्रोसीजर की थी, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा बहुत ज़्यादा उसमें ऐसा नहीं कि आपको हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, उसमें भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और अगर वो नेगेटिव हो जाए तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैंने जितनी भी टेक्निक्स थी, जितनी भी मेरे पॉसिबल हंड्रेड परसेंट दिया था मैंने अपना, तो वो जो प्रेयर है, स्पेसिफिक प्रेयर है, वो मैंने मैं अपने आने वाली वीडियोज़ में ट्राई बताऊँगी आपको, वो भी आप ज़रूर करिएगा। अभी फ़िलहाल मैंने एंशिएंट टेक्निक के बारे में इंपॉर्टेंट बात इन सब चीज़ों में ये है कि आपको बिलीव होना चाहिए, इस इन टेक्निक्स पे आपको ट्रस्ट होना चाहिए। ये नहीं कि आप ये सोचिए कि मैं ट्राई कर लेती हूँ, नहीं, आप ट्रस्ट करिए पहले, उसके बाद ये ट्राई करिए। पहले आपको ट्रस्ट होना चाहिए और फिर उसके बाद आपको टाइम देना होता है। देखिए इन सब चीज़ों को करने का तरीका होता है, ये नहीं कि आप आपने लगाया दो दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, महीना, पंद्रह दिन, उसके बाद आपको जल्दी से रिजल्ट मिल जाएगा। उसके बाद आपको लेट गो करना होता है कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट दे दिया, बाकी गॉड के हाथ में है। ये बहुत बड़ी बात है और ये मैं बहुत सालों में समझी हूँ। दस साल हो गई हो मेरी शादी को, जब मेरे को बेबी हुआ है सेकंड, और मैं इस बात को अब समझी हूँ। लेट गो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपनी तरफ से करिए, लेकिन बाकी चीज़ें आपको भगवान के हाथ में ही छोड़नी है। ऐसा नहीं है कि आपने करा है तो आप ज़रूर लेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके साथ में ये फीलिंग है कि बाकी भगवान के हाथ में है, मैं अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट कर रही हूँ।